And also turn on the bell notifications to receive the updates directly in your device. तो नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी लोग? मैं Vikas Nehra फिर से एक बार हाजिर हूं लाइव आप सभी लोगों के साथ हमारी Live Linux Training का सेशन नंबर 63 लेकर। और आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं फ्यूचर जॉब शेड्यूलिंग के बारे में। तो आज के सेशन में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम फ्यूचर में होने वाले जॉब्स को या टास्क को शेड्यूल कर सकते हैं एट और Crontab कमांड का यूज़ करके। पिछले सेशन में मैंने आपको AT Command के बारे में बताया था और आज के सेशन में हम एट और Crontab दोनों कमांड्स का यूज़ करेंगे। दोनों तरह के टास्क्स को हम शेड्यूल करेंगे, चाहे वो रेपिटेटिव हो या नॉन रेपिटेटिव हो। और हम Anacron का भी यूज़ करेंगे। मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम Anacron का यूज़ कर सकते हैं, स्पेशली उन मशीन्स में जो लगातार 24/7 यूज़ ना हो रही हों। मतलब जैसे हमारे डेस्कटॉप्स हैं, पीसीज हैं, ऐसी मशीनें जो हम जनरली 24 घंटे यूज़ नहीं करते हैं, जो एक पर्टिकुलर टाइम पर यूज़ करने के बाद जिसको हम पावर ऑफ कर देते हैं, तो उन मशीन्स में हम कैसे जॉब्स को शेड्यूल करते हैं, कैसे हम Anacron का यूज़ करते हैं उसके लिए। तो ये सारी चीज़ें आपको आज के सेशन में देखने को मिलेंगी। सब कुछ मैं प्रैक्टिकली आपको शो करके दिखाऊंगा यहाँ। तो आज का सेशन एज़ यूजुअल काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है। मेरी आप लोगों से यही गुजारिश रहेगी कि आप सेशन को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देखिएगा ध्यान से और सारी चीज़ों को आप नोट डाउन करते रहिएगा। अगर कहीं भी आपको कोई भी प्रॉब्लम्स आती हैं या कहीं कोई डाउट है तो आप लाइव चैट के माध्यम से हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप कमेंट यहाँ तभी कर पाएंगे अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा होगा। तो सबसे पहले तो अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि आपको कमेंट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना मैंडेटरी है। और फिर उसके बाद जब आप यहाँ कमेंट करेंगे तो अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो आप इजीली यहाँ कमेंट पोस्ट कर पाएंगे और आपको हम सपोर्ट भी प्रोवाइड करेंगे। उसके लिए आप चाहें तो बेसिक लेवल की मेंबरशिप हमारे चैनल की ज्वाइन कर सकते हैं। उसका यूआरएल यहाँ मैंने पिन किया हुआ है, या फिर आप चाहें तो ज्वाइन बटन पे क्लिक करके भी इसको ज्वाइन कर पाएंगे। अभी हमारे साथ सिर्फ 22 ही लोग जुड़ पाए हैं। 2 मिनट हम वेट करेंगे, कुछ और लोग यहाँ जुड़ जाएँ, उसके बाद हम सेशन को स्टार्ट करेंगे। और मैं लगातार देखता आ रहा हूँ कि पिछले कुछ सेशन से ये जो करंट व्यूवर्स हैं हमारी लाइव स्ट्रीम पर, इनकी संख्या काफ़ी कम होती जा रही है। और हमने जैसा कि आप सभी लोगों से प्रॉमिस किया था कि हम इस ट्रेनिंग को मिनिमम या फिर फ्री ऑफ कॉस्ट रखना चाहते हैं, लेकिन उसकी रिक्वायरमेंट ये थी कि 100 लोग एटलीस्ट हमारे साथ लाइव फीड में रहें। अगर 100 हो जाते हैं तो हम उसको फिर फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवर करेंगे। मैंने अभी भी लाइव सेशंस को फ्री ऑफ कॉस्ट रखा है आप सभी लोगों के लिए। तो ये नंबर जो है लगातार रिड्यूस हो रहा है, तो अगर ऐसा लगातार होता रहा आगे भी तो फिर हमें जो अपने सेशंस की फ्रिक्वेंसी है इनको और कम करना पड़ेगा। अभी हम 3 सेशंस कंडक्ट कर रहे हैं हर वीक। अगर इसी तरीके से ये संख्या लगातार कम होती रही तो हम 2 या 1 ही सेशन फिर कंडक्ट किया करेंगे, क्योंकि अगर किसी चीज़ में आप लोग इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं तो उसको फिर डिलीवर करने का कोई फ़ायदा है नहीं। तो मेरी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है, मैं भी ये चाहता हूँ कि ट्रेनिंग जल्दी से जल्दी ख़त्म हो। आप टाइम से ज्वाइन किया करें, ज़रूर ज्वाइन किया करें। आप अगर बिज़ी भी हैं तो उसको चला के छोड़ दिया करें, क्योंकि आजकल डेटा तो सब लोगों के पास होता ही है, ब्रॉडबैंड भी है। तो यही मेरी रिक्वेस्ट रहेगी, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ये ट्रेनिंग और ज़्यादा एक्सटेंड हो और ज़्यादा लंबे समय तक हमें इसको डिलीवर करना पड़े। मैं चाहता हूँ कि सेशंस लगातार हों, एटलीस्ट अगर रेगुलर भी नहीं हम नहीं कर पा रहे हैं तो अल्टरनेट डेज़ पे सेशंस लगातार होते रहें। छब्बीस लोग ही जुड़ पाए हैं हमारे साथ, चलिए कोई बात नहीं, मैं फिर भी आज के सेशन को स्टार्ट करता हूँ। आइए आपको लेकर चलता हूँ हमारी मोबाइल एक्सटेंड की स्क्रीन पर, और यहाँ मैं पहले कुछ AT Command के और एग्जाम्पल्स आपको शो करूँगा। उसके बाद हम रेपिटेटिव जॉब्स के लिए Crontab का यूज़ करेंगे और मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम रेपिटेटिव जॉब्स को Crontab की हेल्प से शेड्यूल कर सकते हैं। और फिर मैं आपको लास्ट में Anacron के बारे में भी बताऊंगा, जो हो सकता है आपके लिए अपने आप में थोड़ी नई चीज़ रहे। तो दोस्तों, हमने पिछले सेशन में काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स लेके AT Command के बारे में आपको बताया था। AT Command जैसा कि आपको मालूम ही है, हम यूज़ करते हैं नॉन रेपिटेटिव जॉब्स को शेड्यूल करने के लिए, मतलब ऐसी जॉब्स जो फ्यूचर में एक ही बार रन होने वाली हों। उसके बाद अगर रेपिटेटिव जॉब हमें शेड्यूल करनी है तो हम उसके लिए Crontab का यूज़ करते हैं। मैंने पिछले सेशन में काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स लेके आपको AT Command के बारे में डिटेल में समझाने की कोशिश की थी, और आज कुछ और एग्जाम्पल्स मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो पहले उनको लेते हैं और उनकी हेल्प से जॉब्स को शेड्यूल करते हैं, वन टाइम जॉब्स को, और फिर हम बाद में Crontab की तरफ चलेंगे। तो एक और तरीका होता है AT Command के थ्रू जॉब्स को शेड्यूल करने का। आप पहले AT Command मेंशन करें, उसके बाद आप टाइम मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ लिख देता हूँ नौ बजकर आठ मिनट, तो nine eight zero nine zero eight मैं यहाँ मेंशन कर रहा हूँ। उसके बाद मैं चाहता हूँ कि इसको मैं ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट में ना लिखूँ, तो मुझे उसके लिए यहाँ पी एम लिखना पड़ेगा। और उसके बाद अगर मैं कुछ भी मेंशन नहीं करूँगा तो ये आज की डेट में उसको शेड्यूल कर देगा, और अगर मैं फ्यूचर में किसी डेट में इसे शेड्यूल करना चाहता हूँ तो वो डेट मैं यहाँ मेंशन कर सकता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ मेंशन किए देता हूँ नाइन एट ट्वेंटी टू, तो उसके बाद ये हमें ऐसे प्रॉम्प्ट देगा। अब यहाँ जो भी जॉब है वो हम यहाँ मेंशन कर देंगे। तो चलिए मैं यहाँ लिख देता हूँ D F hyphen H T, और यहाँ इसका आउटपुट मैं चाहता हूँ file system dot T X T नाम की फाइल के अंदर, जो टी एम पी में क्रिएट होगी। और उसके बाद हम बाहर आ जाते हैं AT Command के प्रॉम्प्ट से। अब हम एक बार क्यू को देख लेते हैं। तो एट की जो क्यू है उसमें ये जॉब शेड्यूल हो चुका है और इसका जो टाइम है वो है नौ बजकर आठ मिनट, और 2022 मतलब आज ही के साल में ये एग्जीक्यूट होगी कब, आठ सितंबर को, और उस दिन है थर्सडे। तो इस तरीके से भी हम जॉब शेड्यूल कर सकते हैं।
अब यहीं अगर हम चाहें तो 24 आवर फॉर्मेट का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ लिख सकता हूँ 2108, इसका मतलब है नौ बजकर आठ मिनट शाम के। और अगर मैं यहाँ कुछ भी मेंशन नहीं करता हूँ तो ये आज की डेट में उसको कंसिडर करेगा और फिर मैं यहाँ कोई भी कमांड मेंशन कर सकता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ लिख देता हूँ टाइम डेट सी टी एल और मैं एक फ़ाइल बना लेता हूँ टी एम पी डायरेक्टरी के अंदर date time dot T X T के नाम से। एक और जॉब मैंने शेड्यूल कर दिया। अब हम ऐड की क्यू देखते हैं तो देखिए 32 एंड 33 ये दो जॉब्स शेड्यूल हो चुके हैं। अभी जो हमारी मशीन में टाइम है वो है नौ बजकर सात मिनट। तो अब से एक मिनट के बाद ये जो 33 वाला जॉब है ये एग्जीक्यूट हो जाएगा और टी एम पी डायरेक्टरी के अंदर एक फाइल क्रिएट हो जाएगी जिसमें time date C T L command का आउटपुट हमें देखने को मिलेगा। कुछ ही सेकंड्स के बाद ये जॉब एग्जीक्यूट होने वाला है। देखिए टाइम हो चुका है, तो आई होप ये जॉब अब यहाँ से हट गया होगा क्यू से और वहाँ एक फाइल बन गई होगी। तो ये जॉब हमारा एग्जीक्यूट हो चुका है। आइए अब हम चलते हैं टी एम पी डायरेक्टरी के अंदर और हम यहाँ लिस्ट करते हैं सारी फाइल्स और डायरेक्टरीज़ को। तो हमने जो फाइल यहाँ क्रिएट की थी उसका नाम था date time dot T X T. तो फाइल यहाँ बन चुकी है। अब हम इस फाइल को ओपन करके देखते हैं तो देखिए इसके अंदर time date C T L command का आउटपुट हमें देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से भी हम जॉब्स शेड्यूल कर सकते हैं। अब हम आगे चलते हैं। आप अगर एक ही बारी में जॉब शेड्यूल करना चाहते हैं, मतलब आप नहीं चाहते कि आपको बार-बार लिखना पड़े, मतलब पहले आप एट लिखें उसके बाद फिर जॉब को मेंशन करें, तो आप एक ही बारी में जॉब को यहाँ मेंशन कर सकते हैं सिंपली इस तरीके से। जैसे कि मैं लिखता हूँ echo command to be run और उसके बाद मैं फिल्टर यूज़ करता हूँ और फिल्टर के बाद मैं लिखता हूँ एट और टाइम डाल देता हूँ जब वो जॉब मुझे शेड्यूल करनी है। तो जैसे कि मैं यहाँ नौ बज के दस मिनट की एक जॉब शेड्यूल कर रहा हूँ और उसमें ये जो कमांड है इसका आउटपुट कहाँ प्रिंट हो, उसका आउटपुट प्रिंट हो जाए हमारे टर्मिनल पर। और मेरे टर्मिनल का जो नाम है वो है slash dev slash P T S slash zero. तो इस तरीके से मैंने एक जॉब यहाँ शेड्यूल कर दिया है और एक बार हम टाइम देख लेते हैं तो कुछ ही सेकंड्स यहाँ बचे हुए हैं। तो ये जॉब जो है वो शेड्यूल हो चुका है और थोड़ी देर के बाद ये हमारी स्क्रीन पर जो हमने एको कमांड के बाद टेक्स्ट लिखा था उसको प्रिंट कर देगा। तो इस तरीके से भी हम एक ही बारी में अगर चाहें तो जॉब को शेड्यूल कर सकते हैं। मतलब हमें ऐड कमांड लिखने के बाद फिर टाइम लिखने के बाद एंटर प्रेस करके फिर नेक्स्ट लाइन में जाने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ वो सारी कमांड्स हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है। हम फिल्टर का यूज़ करके एक ही बारी में पूरे का पूरे जॉब को शेड्यूल कर सकते हैं। मैं एक और टर्मिनल यहाँ ओपन कर लेता हूँ, डुप्लीकेट टैब, थोड़ा इसका फॉन्ट भी इंक्रीज़ कर देता हूँ इस तरीके से।
एक और जॉब मैं यहाँ आपको एग्जीक्यूट करके दिखाने वाला हूँ। मैं पहले उससे पहले डेट एक बार चेक करता हूँ। तो मेरी मशीन में अभी नौ बज के दस मिनट का टाइम शो कर रही है मेरी मशीन। तो मैं यहाँ लिखता हूँ echo Nehra classes are awesome, और इसको मैं अपेंड करना चाहता हूँ Nehra dot T X T नाम की फाइल में, जो मैंने टी एम पी के अंदर अंदर क्रिएट की हुई है। और यहाँ उसके बाद मैं लिखूँगा एट, और जो टाइम है वो मैं यहाँ मेंशन कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ एट now plus one minute. तो अब से एक मिनट के बाद का एक जॉब मैं यहाँ शेड्यूल कर रहा हूँ और उसमें क्या होगा, Nehra Classes आर ओसम ये वाला टेक्स्ट अपेंड हो जाएगा Nehra dot T X T नाम की फाइल के अंदर, जो टी एम पी डायरेक्टरी के अंदर क्रिएट होगी। तो अभी एक बार हम ऐड की क्यू को देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए क्यू में जॉब दिख रहा है और अब हम टी एम पी डायरेक्टरी के अंदर चलते हैं और Nehra डॉट टी एक्स टी वाली फाइल को ओपन करते हैं। तो देखिए ये जो टेक्स्ट है इसमें अपेंड हो चुका है। तो इस तरीके से हम एक ही लाइन में जॉब डिफाइन कर सकते हैं और उसकी हेल्प से हम न केवल जॉब को शेड्यूल कर सकते हैं वन लाइनर से और उसको एग्जीक्यूट भी करा सकते हैं। अगर आपको किसी स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट करना है तो वो भी आप डायरेक्टली कर सकते हैं एक ही लाइन में। उसके लिए आप सिंपली इस तरीके से लिख सकते हैं एट ज़ीरो नाइन, जैसे कि नौ बज के पंद्रह मिनट का जॉब मैं शेड्यूल करना चाहता हूँ, उसके बाद लिख देता हूँ पी एम, तो ये नौ बज के पंद्रह मिनट पे एग्जीक्यूट होगा आज की तारीख में। फिर उसके बाद फाइल का पाथ देने के लिए हम यहाँ लिखेंगे हाइफन एफ, उसके बाद जो भी हमारा फाइल का पाथ है, तो जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ slash T M P slash script dot S H, जो हमारी स्क्रिप्ट थी जो मैंने पिछले सेशन में बनाई थी उसी को हमें एग्जीक्यूट करना है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ स्क्रिप्ट डॉट एस एच और मैं एंटर प्रेस कर दूंगा। तो ये जॉब जो है ऑटोमेटिकली शेड्यूल हो गया। ये स्क्रिप्ट जो है अब नौ बज के पंद्रह मिनट पे ऑटोमेटिकली रन हो जाएगी। तो एक बार हम क्यू देख लेते हैं। तो ये थर्टी सिक्स वाला जॉब है, नौ बज के पंद्रह मिनट पे एग्जीक्यूट होगा और अभी जो हमारी मशीन में टाइम है वो है नौ बज के लगभग तेरह मिनट। तो अब से दो मिनट के बाद ये स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होगी और इसके अंदर हमने मेंशन किया हुआ था Nehra Classes आर ओसम। तो ये जो है ये बैकग्राउंड में एग्जीक्यूट होगी, क्योंकि हमने यहाँ कोई भी टर्मिनल या फाइल मेंशन नहीं की है तो इसका आउटपुट हमें देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको आउटपुट देखना है या इसको किसी फाइल में अपेंड करना है इस टेक्स्ट को, तो आप यहाँ ग्रेटर देन साइन लगा के या तो टर्मिनल का नाम या फाइल का नाम मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे इसका आउटपुट टर्मिनल पे देखना है तो मैं यहाँ इस तरीके से भी मेंशन कर सकता हूँ slash dev slash P T S slash zero. तो अब ये जो जॉब है जैसे ही ये एग्जीक्यूट होगा तो हमारी स्क्रीन पर जो टेक्स्ट इस स्क्रिप्ट के अंदर है वो प्रिंट हो जाएगा।
कुछ देर के बाद ये जब स्क्रिप्ट रन होगी तो हमें टेक्स्ट स्क्रीन पर प्रिंट होता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से भी हम एक ही लाइन में किसी स्क्रिप्ट को अगर हमें रन करना है उसको भी सेट कर सकते हैं। कई बार हम चाहते हैं कि जैसे ही कमांड एग्जीक्यूट हो, जैसे ही कमांड आउटपुट प्रोड्यूस करे तो एक ईमेल ट्रिगर हो जाए, तो उसके लिए हम हाइफन कैपिटल एम ऑप्शन का यूज़ करते हैं। तो जैसे कि मैं चाहता हूँ कि नौ बजे या नौ बज के अट्ठारह मिनट पे जो हम जॉब शेड्यूल कर रहे हैं वो एक ईमेल भी ट्रिगर करे, तो हम यहाँ हाइफन एम लगा देंगे उसके लिए, और उसके बाद जो भी हमारा जॉब है उसको हम यहाँ मेंशन कर देंगे। जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ echo this is Linux terminal, और इसको हम slash dev slash P T S slash zero अपने टर्मिनल पर देखना चाहते हैं तो उसका नाम यहाँ मैं मेंशन किए दे रहा हूँ और एंटर प्रेस कर देता हूँ। फिर बाहर आ जाते हैं। तो होगा क्या, जब ये जॉब एग्जीक्यूट होगा और आउटपुट प्रोड्यूस करेगा तो ये एक मेल भी सेंड करेगा। अगर कई बार ऐसा होता है कि हमारी कमांड गलत हो गई या वो जब कमांड एग्जीक्यूट हुई तो आउटपुट नहीं जनरेट हुआ, तो अगर आउटपुट ना जनरेट होने पर हमें ईमेल ट्रिगर करना हो तो उसके लिए हम हाइफन स्मॉल एम का यूज़ करते हैं। उस केस में हम कैपिटल एम का यूज़ नहीं करेंगे। तो हम इस तरीके से, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि नौ बज के उन्नीस मिनट पे जो मैं जॉब शेड्यूल कर रहा हूँ उससे अगर कोई भी अलर्ट, कोई भी आउटपुट जनरेट नहीं हो रहा तो ईमेल ट्रिगर हो, तो इस तरीके से हम उस जॉब को भी शेड्यूल कर देते हैं। अब अगर ये आउटपुट जनरेट करेगी तो ईमेल नहीं जाएगा, अगर आउटपुट जनरेट नहीं किया, आउटपुट जनरेट नहीं किया उस केस में ईमेल ट्रिगर हो जाएगा। तो अभी आप देख पा रहे होंगे तीन जॉब्स हमारी क्यू में हैं जो कि एग्जीक्यूट होंगे अभी जैसे टाइम हो जाएगा। तो यही कुछ एग्जाम्पल्स थे जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट कमांड होती है Linux में, बैच कमांड। तो बैच कमांड क्या करती है? बैच कमांड भी एक AT Command की ही तरह है, लेकिन यहाँ फ़र्क क्या है, AT Command जो है वो एग्जीक्यूट होती है एक स्पेसिफिक टाइम पे, जबकि जो बैच कमांड है वो एग्जीक्यूट होती है सिस्टम के लोड के हिसाब से। तो अगर आप चाहें तो मैन बैच करके इसका मैनुअल भी पढ़ सकते हैं। तो बैच कमांड क्या है, it executes when system load level permits. जब सिस्टम का लोड आपको परमिट करेगा तब वो पर्टिकुलर कमांड एग्जीक्यूट होगी। या फिर दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जब लोड एवरेज जो है वो पॉइंट एट से नीचे जाएगा या फिर एक स्पेसिफिक वैल्यू से नीचे जाएगा तो फिर AT Command की हेल्प से ये उस जॉब को एग्जीक्यूट करा देगी। तो ये बैच कमांड का काम है। और अगर आपको बैच कमांड के थ्रू कोई जॉब शेड्यूल करना है तो बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ echo command to be run और उसके बाद फिल्टर यूज़ करता हूँ और मेंशन किए देता हूँ बैच। तो ये कमांड ऑटोमेटिकली अपने आप एग्जीक्यूट हो जाएगी जैसे ही सिस्टम का लोड जो है वो एक स्पेसिफिक लेवल से नीचे जाएगा। इसकी वैल्यू पहले 1.5 हुआ करती थी, अब 0.8 होती है, या फिर एक स्पेसिफिक लेवल जो भी आप सेट करेंगे उसके हिसाब से ये चलेगा। अब अगर आप क्यू में देखेंगे, क्या आपको ये वाला जॉब दिखेगा? जी नहीं, ये एग्जीक्यूट हो चुका क्योंकि हमारे सिस्टम का लोड उतना नहीं है। और आप चाहें तो इसके लॉग्स में जाके इसकी एंट्री चेक कर सकते हैं। तो अगर आप करेंगे टेल वेर लॉग Cron, तो यहाँ ये जॉब एग्जीक्यूट हो चुका है। तो इस तरीके से आप बैच कमांड के थ्रू भी जॉब को शेड्यूल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एक पर्टिकुलर लोड एवरेज के हिसाब से आपकी कमांड्स एग्जीक्यूट हों, आपकी जॉब उसके हिसाब से शेड्यूल हो जाए तो। या फिर आप मैनुअली भी अगर कोई कमांड सेट करना चाहते हैं बैच के थ्रू, तो आप इस तरीके से उसको शेड्यूल कर सकते हैं। देखिए जैसे शेड्यूल किया वैसे ही एग्जीक्यूट हो गया, और एग्जीक्यूट हुआ तो डेट कमांड इसने प्रिंट कर दी होगी, और हमने यहाँ कुछ मेंशन नहीं किया था तो ये बैकग्राउंड में चली गई होगी। एक बार और मैं आपको करके देखो, अब हमारी जो एक और जॉब थी जिसको हमने लगाया था this is the Linux terminal echo command का यूज़ करके, वो वाली जॉब एग्जीक्यूट हुई है। तो अब क्यू से एक और जॉब यहाँ से हट गई होगी। मैं एट क्यू आपको दिखा देता हूँ। देखिए एक और जॉब यहाँ से एग्जीक्यूट हो चुका, तो यहाँ से वो हट गया। uh, मैं एक बार और आपको दिखा देता हूँ बैच कमांड से। तो आप बैच कमांड का यूज़ करके अगर जॉब शेड्यूल करना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ कैलेंडर, मतलब cal slash dev slash P T S slash zero. एक बार मैं टी टी वाई कमांड चला के देख लेता हूँ। ये मेरा टर्मिनल वन है और ये वाला मेरा टर्मिनल ज़ीरो है, तो मैं टर्मिनल ज़ीरो है मेंशन कर रहा हूँ। और जैसे ही मैं बाहर आऊँगा तो देखिए कैलेंडर प्रिंट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इमीडिएटली ये जॉब जैसे ही मैंने शेड्यूल किया तुरंत एग्जीक्यूट हो गया, क्योंकि मेरे सिस्टम का लोड उतना नहीं है, उसका लोड की वैल्यू जो है ऑलरेडी बहुत कम है। तो जैसे ही मैं जॉब शेड्यूल कर रहा हूँ फटाफट वो एग्जीक्यूट हो जा रहा है। अगर मुझे दूसरे टर्मिनल पे प्रिंट करना है आउटपुट, ये है टर्मिनल वन, तो मैं यहाँ ज़ीरो की जगह वन मेंशन कर सकता हूँ। जैसे कि मैं लिखता हूँ कैलेंडर 2022, मैं 2022 का कैलेंडर प्रिंट करना चाहता हूँ, कहाँ? Slash dev slash P T S slash zero, यानी कि स्लैश वन, जो ये वाला टर्मिनल है वन वाला। अभी यहाँ कुछ भी शो नहीं हो रहा, तो इसी पे मुझे प्रिंट करना है। और मैं जैसे ही जॉब को शेड्यूल करूँगा ऑटोमेटिकली 2022 का कैलेंडर प्रिंट हो जाएगा इधर। इसको हो जाना चाहिए। T T Y, I think मैंने कोई मिस्टेक कर दी होगी। हम्म, एक बार ज़ीरो करके देखता हूँ। Cal two thousand twenty two slash dev slash P T S slash zero.
मिस्टेक है कुछ, देखिए इधर प्रिंट हो गया कैलेंडर, थोड़ा डिले लिया उसने लेकिन प्रिंट हो गया। तो हो सकता है उस टाइम पे थोड़ी देर के लिए मेरे सिस्टम का लोड हाई रहा हो। तो देखिए दो बार कैलेंडर प्रिंट हुआ है, दोनों बार ये कमांड एग्जीक्यूट हुई थी। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने इरेज कर दिया है, टर्मिनल को क्लियर कर दिया है। मैं इस बार सिंपली कैल लिखता हूँ और यहाँ मैं लिखता हूँ slash dev slash P T S slash one और बाहर आ जाता हूँ। तो जैसे ही मैं बाहर आया, अब ये जॉब शेड्यूल हो चुका है और यहाँ अच्छा अभी ये यहाँ शो हो रहा है और कुछ ही सेकंड के बाद जैसे ही हमारा लोड उस थ्रेशोल्ड से नीचे जाएगा, सिस्टम का एवरेज लोड, कैलेंडर प्रिंट हो जाएगा। देखिए तो ये सब मैं आपको दिखा चुका हूँ। एक और तरीके से हम जॉब शेड्यूल कर सकते हैं। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि एक बजे के बाद आज से दो दिन के बाद कोई जॉब शेड्यूल हो जाए, तो मैं यहाँ लिखूँगा at one P M plus two days और उसके बाद जो भी जॉब है वो हम इस तरीके से शेड्यूल कर सकते हैं। तो ऐसे भी हम जॉब शेड्यूल कर पाएंगे। अगर आप घंटों के हिसाब से जॉब शेड्यूल करना चाहते हैं, जैसे कि आप चाहते हैं कि अब से पाँच घंटे के बाद कोई जॉब शेड्यूल हो जाए, तो आप लिखेंगे at now plus five hours, तो इस तरीके से आपका जॉब शेड्यूल हो जाएगा। और आप अगर इनकी डिटेल्स चेक करेंगे तो टाइम वही होगा जो आपने मेंशन किया है। जैसे कि अब से पाँच घंटे के बाद वाला जॉब हमने शेड्यूल किया है फोर्टी एट्थ, तो ये अब से पाँच घंटे के बाद एग्जीक्यूट होगा, आप टाइम में देख सकते हैं। तो इस तरीके से भी आप जॉब शेड्यूल कर सकते हैं। ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आप बिल्कुल फाइन टाइम मेंशन करना चाहते हैं, मतलब ईयर भी, मंथ भी, डेट भी, और फिर उसके बाद टाइम में मिनट, आवर, आवर, मिनट और सेकंड्स, तो वो भी आप कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको हाइफन टी फ्लैग का यूज़ करना होता है AT Command के बाद। देखिए अब मैं आपको दिखा दूं, मैंने जो कैलेंडर वाली कमांड वहाँ लगाई थी वो अब यहाँ एग्जीक्यूट हुई है, क्योंकि लोड इस टाइम पे आके थोड़ा उस लेवल से नीचे आया होगा। तो मैं आपको बता रहा था कि कैसे हम एक फाइन बिल्कुल टाइम मेंशन कर सकते हैं। तो उसके लिए हम इस तरीके से पूरा सिंटेक्स लिखेंगे, एट हाइफन टी, उसके बाद सबसे पहले ईयर, उसके बाद मंथ, उसके बाद डेट, उसके बाद टाइम, और फिर हम चाहें तो सेकंड्स भी मेंशन कर सकते हैं। हालांकि सेटिंग्स सेकंड्स का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं होता। उसके बाद जो भी आपको जॉब शेड्यूल करना है वो आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं और जॉब को सेट कर सकते हैं फ्यूचर में एग्जीक्यूट होने के लिए। अब अगर हम इसकी क्यू देखते हैं तो देखिए जो फोर्टी नाइन्थ नंबर पे हमें जॉब दिख रही है, उसका जो टाइम है वो बिल्कुल उसी हिसाब से है जैसे हमने मेंशन किया था, मई ग्यारह दो हज़ार बाईस, एक बज के इक्कीस मिनट, और इसके अंदर हमने जो जॉब सेट किया है वो यहाँ इसके अंदर एग्जीक्यूट होगा। आ, कई बार हमें क्या करना होता है, हमें क्यू में डालना होता है जॉब को, तो हमें क्यू को स्पेसिफाई करना होता है। अब क्यू को स्पेसिफाई करने का तरीका क्या है, हम हाइफन क्यू फ्लैग का यूज़ करते हैं और उसके बाद हम कोई भी कैपिटल लेटर्स में अल्फ़ाबेट मेंशन कर देंगे, वो उस क्यू को रिप्रेजेंट करेगा। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि मंडे को दो घंटे के बाद एक जॉब शेड्यूल हो जाए और वो एल नाम के क्यू में चला जाए, तो उसके लिए हम इस तरीके से जॉब शेड्यूल करेंगे, at Monday plus two hours hyphen Q, Q का मतलब होता है क्यू और एल का मतलब है क्यू का नाम। और उसके बाद हम यहाँ जो भी जॉब है हमारा वो यहाँ मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि मैं लिख रहा हूँ D F hyphen S T और उसके बाद यहाँ slash T M P slash file systems dot T X T और इस तरीके से हमने जॉब को शेड्यूल कर दिया। तो ये जॉब जो है वो क्यू में चला गया एल नाम के, और ये जो शेड्यूल हुआ है ये चौदह फरवरी के लिए शेड्यूल हुआ है, यानी कि मंडे के दिन। और अगर आप इसकी क्यू देखना चाहेंगे तो इस तरीके से आपको इसकी एंट्री क्यू में दिख जाएगी। अब यहाँ जो ये ए है, जहाँ पहले ए नाम का हमें अल्फ़ाबेट दिख रहा था, वहाँ एल नाम का अल्फ़ाबेट दिख रहा है, मतलब इसकी क्यू अलग है, यहाँ ये एल नाम की क्यू में चला गया है। तो इस तरीके से आप क्यू को स्पेसिफाई कर सकते हैं। क्यू का मतलब होता है लाइन, उस लाइन को जिसमें वो जॉब्स एग्जीक्यूट होने हैं। और <clears throat> जो पेंडिंग लिस्ट है उसके लिए ए टी क्यू या A T hyphen L command हम यूज़ करते हैं, वो आपको मालूम है। हाँ, अगर आपको किसी जॉब की डिटेल्स देखनी है, जैसे कि मैं चाहता हूं कि 50 नंबर का जो जॉब है ये क्या है, इसका मुझे पता चल जाए, तो उसके लिए तरीका होता है एट हाइफन सी। मतलब किसी भी पर्टिकुलर जॉब की, किसी भी पेंडिंग जॉब की आपको डिटेल्स देखनी है तो आप A T hyphen C command का यूज़ करते हैं और उसके बाद उसका नंबर यहाँ आप मेंशन करेंगे। तो जैसे कि मैं यहाँ लिख देता हूँ फिफ्टी, तो देखिए इस जॉब की पूरी डिटेल्स हमें यहाँ दिख जाएंगी टर्मिनल पर। जैसे कि इसको किसने सेट किया, यूमास की क्या वैल्यू है, एनवायरनमेंट वेरिएबल्स क्या हैं, और जो भी लैंग्वेज वेरिएबल है, एनवायरनमेंट वेरिएबल है, कौन-कौन से वेरिएबल्स ऐसे हैं जो एक्सपोर्टेड हैं, सारी डिटेल्स यहाँ हमें देखने को मिल जाएंगी। कौन सी कमांड एग्जीक्यूट होनी है, इसमें क्या होना है। तो देखिए इसमें जो टास्क है वो ये है। तो अगर हमें कोई चेंजेस करने पड़ जाएं, एक ऐसा जॉब जो अभी तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, जो फ्यूचर के लिए हमने शेड्यूल किया हुआ है ऐड कमांड के थ्रू, और उसमें हमें कोई फर्दर चेंजेस करने हों तो हम इसकी हेल्प से कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपके पास या तो रूट एक्सेस या फिर सूडो एक्सेस का होना ज़रूरी है। अब आप कहेंगे कि ये तो हमने देख लिया, लेकिन इसको हम चेंज कैसे कर सकते हैं, मतलब इसमें चेंजेस करने के लिए हमें कौन सी फाइल में चेंजेस करने होंगे। तो एक्चुअली ये जो हमें डिटेल्स यहाँ दिख रही हैं, ये डिटेल्स एक फाइल के थ्रू हमें देखने को मिल रही हैं। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, everything is a file in Linux. तो उसके लिए आपको जाना होगा वेयर के अंदर, स्पूल के अंदर एट नाम की डायरेक्टरी में। तो आप सीडी करेंगे slash var slash spool slash at, और अगर आप यहाँ एल एस कमांड चलाएंगे या L S hyphen L command चलाएंगे तो आपको यहाँ वो सारी जॉब से रिलेटेड फाइल्स दिख जाएंगी जो भी पेंडिंग है। तो यहाँ ये सारी फाइल्स अभी आपको देखने को मिल रही हैं। इनमें जो सबसे लास्ट वाली फाइल है वो आई थिंक ये वाली है जिसको हमने अभी लास्ट में शेड्यूल किया हुआ है। अब यहाँ आपको नाम से ही पता चल जाएगा जो सबसे पहला अल्फ़ाबेट है इन फाइल्स के नाम में वो क्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है, किस क्यू में आपकी फाइल है। जैसे कि हमने लास्ट वाली जो जॉब शेड्यूल की थी उसके लिए एल क्यू का यूज़ किया था, तो हमें यहाँ कैपिटल एल देखने को मिल रहा है। और उसके बाद जो ये नंबर है, ये नंबर बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस नंबर की हेल्प से आप पता कर सकते हैं कि किससे रिलेटेड जॉब है। जैसे कि मैंने पहले बताया, जो पहला अल्फ़ाबेट है वो क्यू आइडेंटिफायर होता है, उससे क्यू का पता चलता है। अगली जो पांच डिजिट्स हैं वो हेक्साडेसिमल रिप्रेजेंटेशन होती हैं जॉब नंबर का, मतलब आपका जॉब का नंबर क्या है, ये वाली जो पांच डिजिट हैं ये उसको एक्सप्लेन करती हैं कि क्या नंबर है आपके जॉब का। जैसे हमें यहाँ दिख रहा है थ्री और टू, और इसका मतलब है कि ये आई थिंक फिफ्टी नंबर का जॉब है। अगर हम इसको हेक्साडेसिमल से डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो इन पांच डिजिट्स या छः डिजिट्स जो हैं इनसे हमें उसका पता चल जाएगा। आई थिंक ये छः छः डिजिट होने चाहिए टू बी प्रिसाइज। और जो लास्ट की कुछ डिजिट्स हैं ये टाइम को रिप्रेजेंट करती हैं उस जॉब के। अगर आप उसको हेक्साडेसिमल से डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो आपको उसका डेट और टाइम पता चल जाएगा कि किस टाइम पर और किस दिन ये जो जॉब है वो एग्जीक्यूट होनी है। तो जो सबसे लास्ट वाली फाइल है, अगर आप इसको ओपन करते हैं तो आपको ये सेम एंट्रीज यहाँ इसमें देखने को मिलेंगी जो मैंने अभी आपको जॉब हाइफन सी वाली कमांड के थ्रू दिखाया था। और अगर आपको चेंजेस करने हैं तो आप वी आई एडिटर के थ्रू उसमें चेंजेस भी कर सकते हैं। इस तरीके से आप इसको ओपन कर लेंगे वी आई एडिटर में, और जो भी चेंजेस, जैसे कि हमें जॉब में चेंजेस करने हैं, मैं चाहता हूँ कि file systems dot T X T file की जगह ये किसी और फाइल के नाम से यहाँ सेव हो टी एम पी के अंदर, तो file systems two dot T X T नाम मैं इसको देना चाहता हूँ, तो मैंने वो नाम यहाँ मेंशन कर दिया और चेंजेस को सेव कर दिया। तो अब क्या है कि मैंने वो चेंजेस कर दिए इस फाइल के अंदर जिसके हिसाब से जॉब एग्जीक्यूट होगी। तो अब ये file system dot T X T file ना बनाकर टी एम पी के अंदर file systems two dot T X T नाम की फाइल को जनरेट करेगी। तो इस तरीके से आप न केवल पेंडिंग जॉब्स से रिलेटेड फाइल्स को देख सकते हैं बल्कि उनमें चेंजेस भी कर सकते हैं। लास्ट टाइम किसी ने क्वेश्चन पूछा था तो मुझे लगा इसको पहले बताना चाहिए आज के सेशन को स्टार्ट करने से पहले। तो ये तो था आपका AT Command का पूरा आ, मतलब आ, पूरा मेथड कि कैसे हम जॉब्स को शेड्यूल करते हैं, कैसे हम जॉब्स को रिमूव करते हैं, कैसे हम नॉन रेपिटेटिव जॉब्स के लिए AT Command का यूज़ कर, करते हैं। और बहुत सारे एग्जांपल्स मैंने आपको देकर समझा दिया कि कैसे हम AT Command का प्रयोग करेंगे। अब बात करते हैं Crontab की या Cron जॉब्स की। तो Cron जॉब्स जो है वो हम रेपिटेटिव जॉब्स के लिए यूज़ करते हैं, ऐसी जॉब्स जो एक पर्टिकुलर इंटरवल ऑफ टाइम के बाद रिपीट हो रही हों, और हम चाहें तो नॉन रेपिटेटिव जॉब्स को भी इसकी हेल्प से शेड्यूल कर सकते हैं। ये एक ज़्यादा पावरफुल मैकेनिज्म है जॉब्स को शेड्यूल करने का फ्यूचर में Linux मशीन के अंदर।
आप Crontab को यूज़ कर पाएँ उसके लिए आपकी मशीन में Cron tabs नाम के पैकेज का इंस्टॉल होना ज़रूरी है, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल्ड आपको देखने को मिलता है अगर आपने server with GUI method का यूज़ करते हुए अपनी मशीन को इंस्टॉल किया है। इसका पैकेज आप देखना चाहते हैं तो R P M hyphen Q command चला के आप देख सकते हैं, या फिर आप यम लिस्ट इंस्टॉल्ड या फिर D N F list installed command के बाद इस पैकेज का नाम अगर मेंशन करेंगे तो भी आपको इस पैकेज की डिटेल्स दिख जाएंगी। अगर ये पैकेज इंस्टॉल्ड होगा तो इसका नाम आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। अगर ये पैकेज आपकी मशीन में इंस्टॉल्ड नहीं है और आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप चाहें तो यम इंस्टॉल या फिर डी एन एफ इंस्टॉल के बाद इस पैकेज का नाम यहाँ लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो ये पैकेज आपकी रेपोजिटरीज से यहाँ इंस्टॉल हो जाएगा। मेरे केस में ये पहले ही इंस्टॉल्ड है तो मुझे इसको करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपको मेक श्योर करना है कि इसकी सर्विस आपकी मशीन में अप एंड रनिंग कंडीशन में हो, तो आप system C T L status command चलाकर इसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। और अगर स्टार्ट नहीं हो रही है सर्विस या फिर रनिंग कंडीशन में नहीं है तो आप इसको यहाँ system C T L start command चलाकर स्टार्ट भी कर सकते हैं। तो सर्विस का नाम होता है Cron डी डॉट सर्विस। तो ये सर्विस आपकी अप एंड रनिंग होनी चाहिए, इनेबल्ड होनी चाहिए। तो ये सर्विस मेरी मशीन में इनेबल्ड है और रनिंग कंडीशन में है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम आगे चल सकते हैं। अब Crontab को शेड्यूल, Crontab की हेल्प से जॉब्स को शेड्यूल करने के लिए हम crontab hyphen E command का यूज़ करते हैं। ई का मतलब होता है एडिट। Crontab है एक फाइल जिसके अंदर हम एंट्रीज करते हैं, तो इस कमांड का अगर हम यूज़ करेंगे तो हम Crontab की हेल्प से जॉब शेड्यूल कर पाएंगे। लेकिन कौन सी फाइल होती है उसकी पहले मैं लोकेशन आपको दिखा देता हूँ। ई टी सी के अंदर Crontab नाम की एक फाइल होती है। अगर हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ हमें कुछ डिटेल्स इस फाइल के अंदर देखने को मिलती हैं। इस फाइल को हम जनरली और ज़्यादातर कभी भी डायरेक्टली एडिट नहीं करते हैं, वी आई एडिटर का यूज़ करके। हम crontab hyphen E command का यूज़ करते हैं, उसी के हिसाब से जॉब्स को शेड्यूल करते हैं। तो यहाँ जो शेल है वो बैश शेल यूज़ होता है, पाथ वेरिएबल्स भी डिफाइंड है, रूट को मेल भी जानी है, ये सारी चीज़ें यहाँ मेंशनड हैं। और इसमें हमें हिंट्स भी दिए हुए हैं कि जॉब आपको शेड्यूल करनी कैसे है। तो यहाँ टोटल पांच पैरामीटर्स हैं, पांच एंट्रीज हैं जिनके हिसाब से हम जॉब को शेड्यूल करते हैं। देखिए जो यहाँ ये एस्ट्रिक्स आपको देखने को मिल रही हैं, ये टोटल पांच एस्ट्रिक्स यहाँ आपको देखने को मिलती हैं, हर एक का एक अपना मीनिंग है। जो सबसे फर्स्ट एंट्री है एस्ट्रिक की, यहाँ कोई भी नंबर आप मेंशन कर सकते हैं जीरो से लेकर फिफ्टी नाइन के बीच में। ये नंबर मिनट्स को डिफाइन करता है। जो सेकेंड एंट्री है ये एंट्री आवर्स को रिप्रेजेंट करती है और यहाँ जीरो से लेकर ट्वेंटी थ्री के बीच का कोई भी नंबर आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट एंट्री है, थर्ड एंट्री, यहाँ हम डे ऑफ मंथ को रिप्रेजेंट करते हैं और यहाँ जो नंबर होगा वो एक से लेके इकतीस के बीच का कोई भी नंबर हो सकता है, मतलब वन टू थर्टी वन के बीच का कोई भी नंबर आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। तो ये एक तरीके से डेट के लिए होता है। जो नेक्स्ट एंट्री है वो होती है मंथ से रिलेटेड एंट्री, जो फोर्थ एंट्री है। यहाँ कोई भी नंबर आप मेंशन कर सकते हैं वन टू ट्वेल्व के बीच में, या फिर आप चाहें तो जैन, फेब, मार्च, ए पी आर में इस तरीके से भी आप मंथ का नाम यहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद जो फिफ्थ एंट्री है ये डे ऑफ वीक के लिए होती है। यहाँ आप डे को डिफाइन कर सकते हैं और जो नंबर आप यहाँ डिफाइन करेंगे वो जीरो से लेकर सिक्स के बीच में कोई भी नंबर आप यहाँ डिफाइन कर सकते हैं। जीरो का मतलब होता है संडे, वन का मतलब ट्यूसडे एंड सो ऑन। और दोबारा से सेवन अगर आप मेंशन करते हैं तो उसका मतलब भी संडे होता है। तो संडे के लिए आप चाहें तो जीरो मेंशन कर सकते हैं, चाहें तो सेवन मेंशन कर सकते हैं, लेकिन बाकी जो नंबर्स हैं और दिनों के, जैसे मंडे के लिए वन, ट्यूसडे के लिए टू, आप वो ही मेंशन करेंगे। या फिर आप यहाँ सन, मन, ट्यू, वेड इस तरीके से भी नाम लिख सकते हैं उस पर्टिकुलर डे ऑफ वीक का जिसमें आपको इस जॉब को एग्जीक्यूट करना है। उसके बाद आप यूज़र का नाम और या जो भी कमांड या जो भी जॉब है उसको यहाँ मेंशन कर सकते हैं। तो ये एक एग्जाम्पल है कि किस तरीके से आप जॉब को शेड्यूल करेंगे Crontab की हेल्प से। और Crontab आप चाहे तो नॉर्मल यूज़र अकाउंट से शेड्यूल कर सकते हैं, चाहे तो रूट यूज़र अकाउंट से कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मल यूज़र अपने लिए ही जॉब शेड्यूल कर पाएगा और अगर कोई एडमिन से रिलेटेड टास्क है उसके लिए रूट के थ्रू ही उसको हमें शेड्यूल करना होता है या फिर सूडो का यूज़ करके उसको करना होता है। तो आइए मैं पहला जॉब यहाँ एक शेड्यूल करके आपको दिखा देता हूँ। और आपको मालूम है कि Crontab हम यूज़ करते हैं रेपिटेटिव जॉब्स के लिए जनरली, और चाहे तो नॉन रेपिटेटिव जॉब्स को भी शेड्यूल कर सकते हैं। तो हम कमांड चलाएंगे Crontab हाइफन ई। तो इस तरीके से एक फाइल खुल जाएगी वी आई एडिटर में। हमें इंसर्ट मोड में जाना होगा और यहाँ जॉब डिफाइन करना होगा, जो भी जॉब हम शेड्यूल करना चाहते हैं। तो जो पहली एंट्री है वो एंट्री होती है हमारी डेट और टाइम के लिए, मतलब पहली जो एंट्री है वो मिनट्स को रिप्रेजेंट करती है। तो एक बार हम टाइम देख लेते हैं। तो हमारी मशीन में अभी नौ बज के चौंतीस मिनट का टाइम हो रहा है, तो हम यहाँ लिख देते हैं थर्टी सेवन, मतलब सैंतीस मिनट और नौ बजे, यानी कि इक्कीस, ट्वेंटी वन हम यहाँ मेंशन करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट एंट्री है, मतलब कौन सी डेट को, तो मैं चाहता हूँ रोज़। उसके बाद कौन से दिन, कौन से महीने, तो महीने में भी मैं एस्ट्रिक लगा देता हूँ, और कौन से दिन के लिए, दिन वाले में भी एस्ट्रिक लगा देता हूँ। एस्ट्रिक का मतलब होता है ओल्ड डेज या ओल्ड मंथ्स या ओल्ड। पहली एंट्री जो है वो है मिनट की, दूसरी है आवर की, तीसरी एंट्री होती है हमारी डेट की, फिर डेट के बाद आ गया आपका मंथ और फिर डे ऑफ वीक। तो इस तरीके से ये एंट्रीज हमने कर दी और यहाँ फिर जो भी जॉब हमें शेड्यूल करनी है उसको हम यहाँ मेंशन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ सपोज करिए लिख देता हूँ echo Nehra classes are great, और ये आउटपुट मैं देखना चाहता हूँ slash P T S slash zero terminal पर, और उससे पहले मैं लिखूँगा स्लैश डेव भी। तो इस तरीके से हम पूरा जो भी हमारा जॉब है वो मेंशन कर देंगे और चेंजेस को सेव कर देंगे। तो ये जॉब अब शेड्यूल हो चुका है Crontab में और इसकी एंट्री हम अगर देखना चाहते हैं तो हम cron tab hyphen L command चलाएंगे तो इस तरीके से हमें जॉब दिख जाएगा और ये जॉब नौ बजकर सैंतीस मिनट पर ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होगा और हमें स्क्रीन पर प्रिंट करके देगा Nehra Classes आर ग्रेट। तो जैसे ये जॉब हमने सेट किया, इसकी एंट्री Crontab की लिस्ट में हमें देखने को मिल गई और हम एक बार टाइम चेक कर लेते हैं। तो अभी लगभग नौ बज के छत्तीस मिनट हुए हैं, तो अब से एक मिनट के बाद ये जॉब यहाँ एग्जीक्यूट होगा और हमें स्क्रीन पर प्रिंट करके देगा Nehra Classes आर ग्रेट। अब ये जॉब शेड्यूल होते कैसे हैं, कैसे सिस्टम इन जॉब्स को मैनेज करता है? तो एक्चुअली अगर आप लिस्ट करेंगे कुछ डायरेक्टरीज को ईटीसी के अंदर, किस नाम से, Cron नाम की कुछ डायरेक्टरीज हैं, तो Cron डॉट एस्ट्रिक में लगा देता हूँ सभी के लिए। तो यहाँ आपको कुछ डायरेक्टरीज देखने को मिल रही हैं, कुछ फाइल्स भी हैं। तो यहाँ ये जो डायरेक्टरीज हैं, ये जो फाइल्स हैं, ये रिप्रेजेंट करती हैं Crontab की सेटिंग्स को और Crontab से रिलेटेड जॉब्स को। जैसे कि जो भी डेली बेसिस वाले जॉब हैं उनके लिए एंट्री इस डायरेक्टरी के अंदर होगी, आवरली वालों के लिए इस लोकेशन के अंदर फाइल्स होंगी उनके अंदर होगी, मंथली जॉब्स के लिए जो फाइल्स हैं वो इसके अंदर होंगी और वीकली के लिए इसके अंदर होंगी, वीकली वाली डायरेक्टरी में। एक और फाइल हमें यहाँ देखने को मिल रही है ईटीसी के अंदर Cron डॉट डिनाई नाम से। अगर हम चाहते हैं कि किसी यूज़र को हम परमिशन ना दें कि वो Crontab के थ्रू कोई जॉब शेड्यूल कर पाए, तो उसकी एंट्री हम इस फाइल में कर सकते हैं, जैसे कि हमने ऐड कमांड में भी किया था। और आपने अभी देखा होगा कि Nehra Classes आर ग्रेट वाली लाइन प्रिंट हो गई। क्यों? क्योंकि Crontab में हमने इसकी एंट्री की थी, तो हमारा जो जॉब था वो एग्जीक्यूट हो गया। अब हम अगर crontab hyphen L command चलाएंगे तो हमें इसकी एंट्री अभी भी देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि ये जो जॉब है ये वन टाइम जॉब नहीं था, ये कल भी नौ बज के सैंतीस मिनट पे यही आउटपुट प्रिंट करेगा, क्योंकि हमने एस्ट्रिक एस्ट्रिक लगा रखा है। तो हमने यहाँ एस्ट्रिक्स लगा रखे हैं, तो ये वन टाइम जॉब नहीं था, एक रेपिटेटिव जॉब था, तो इसकी एंट्री अभी भी Crontab में हमें देखने को मिल रही है। और ये किस तरह का जॉब है? ये एक डेली जॉब है, तो यहाँ इस डेली वाली के अंदर इसकी एंट्री आपको देखने को मिल जाएगी। अब मैं आपको बता रहा था Cron डॉट डिनाई वाली फाइल के बारे में। देखिए ये Cron डॉट डिनाई वाली जो फाइल है, इसमें जिन जिन यूजर्स की आप एंट्री कर देंगे वो यूजर्स Crontab के थ्रू जॉब शेड्यूल नहीं कर पाएंगे, जैसे कि मैंने आपको एट में भी करके दिखाया था एट डॉट डिनाई वाली फाइल के थ्रू। अब यहाँ एक और डायरेक्टरी है Cron डॉट डी के नाम से। ये जो डायरेक्टरी है ये अदर जॉब्स के लिए है या स्पेशल केसेस वाली जॉब्स के लिए है, या आप कह सकते हैं कि फाइनर कंट्रोल के लिए है कि बहुत सारे जॉब्स ऐसे होते हैं जिनमें हम जैसे कि थर्ड डे ऑफ मार्च या third and fifth week of May, इस तरह के जॉब्स को शेड्यूल करना चाहते हैं जो थोड़े से कॉम्प्लेक्स हों, जिनको हम डेली या आवरली या वीकली के हिसाब से ना करते हों, तो उनकी एंट्री जो होती है वो इसके अंदर होती है Cron डॉट डी वाली के अंदर। एक और फाइल होती है ईटीसी के अंदर ही Anacron टैब के नाम से। ये जो फाइल है ये Anacron के थ्रू अगर हम जॉब शेड्यूल करते हैं उसके लिए होती है। और Anacron क्या होता है? Anacron हम यूज़ करते हैं उन मशीन्स में जो मशीन्स हमारी twenty four twenty four cross seven run ना हो रही हो, मतलब ऐसी मशीन्स जो हम जनरली किसी भी टाइम यूज़ करते हैं फिर बंद कर देते हैं, तो उनमें अगर हमें कोई जॉब शेड्यूल करना है तो वहाँ हम Crontab का यूज़ नहीं करते हैं, वहाँ हम Anacron का यूज़ करते हैं। क्योंकि Crontab में क्या होगा, सपोज कीजिए मैंने नौ बजे के लिए कोई जॉब शेड्यूल किया Crontab के थ्रू, और नौ बजे मेरी मशीन अगर पावर ऑफ स्टेट में थी और उसके बाद मैंने दस बजे अगर अपनी मशीन को ऑन किया तो वो जॉब एग्जीक्यूट नहीं होगा क्योंकि उसका जो टाइम था वो बीत गया। लेकिन अगर Anacron के थ्रू मैंने जॉब को शेड्यूल किया नौ बजे और मेरी मशीन उस टाइम पावर ऑफ थी और जब दस बजे मैं मशीन को ऑन करता हूँ तो अगर Anacron के थ्रू मैंने जॉब शेड्यूल किया हुआ है तो वो जैसे ही मशीन ऑन होगी वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, वो उसको as a pending job consider करेगा। तो अगर आपकी मशीन twenty four cross seven run हो रही है जैसा कि सर्वर्स में होता है तो वहाँ हम Crontab के थ्रू ही जॉब शेड्यूल करते हैं। अगर हमारा जॉब ऐसी मशीन में शेड्यूल होना है जो लगातार रन नहीं हो रही है उसमें फिर हम Anacron का यूज़ करेंगे। अगर हमें जॉब को शेड्यूल करके उसे एग्जीक्यूट होने ही देना है, मतलब हम चाहते हैं कि जॉब शेड्यूल होने के बाद एग्जीक्यूट हो जरूर, भले ही डिले के साथ एग्जीक्यूट हो जाए, तो वहाँ हम फिर Cron का यूज़ नहीं करते, हम Anacron के थ्रू उसको शेड्यूल करते हैं। इसी तरीके से आप कोई भी जॉब शेड्यूल कर सकते हैं। एक और जॉब मैं आपको शेड्यूल करके दिखाता हूँ Crontab के थ्रू, Crontab हाइफन ई, और देखिए दोबारा से वही फाइल यहाँ ओपन होगी। अब हम नेक्स्ट लाइन में जाएंगे, एक और जॉब मैं आपको शेड्यूल करके दिखाता हूँ। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि 20 मिनट 9 बजकर ये जॉब शेड्यूल मैं करना चाह रहा हूँ। कब? रोज, हर दिन, हर तारीख को। तो इस तरीके से मैं मेंशन कर दूंगा और उसके बाद जो भी मेरी जॉब है वो मैं यहाँ इस तरीके से पूरी मेंशन कर दूंगा। जैसे कि date dot T X T के नाम से मैं एक फ़ाइल बनाना चाह रहा हूँ टी एम पी डायरेक्टरी के अंदर, तो ये जॉब शेड्यूल हो जाएगी। और भी जॉब्स अगर मैं एक ही बारी में शेड्यूल करना चाहता हूँ तो मैं यहीं नेक्स्ट लाइन में उसको डिफाइन कर सकता हूँ। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि मेरी जॉब जो है वो हर दो मिनट में एक बार एग्जीक्यूट हो, मतलब हर दूसरे मिनट वो जॉब एग्जीक्यूट हो। तो हर मिनट के लिए तो मैं एस्ट्रिक लगाऊंगा, हर दूसरे मिनट के लिए एस्ट्रिक बाई टू लिखूंगा, एस्ट्रिक बाई टू। और मैं चाहता हूँ हर घंटे ऐसा हो तो एस्ट्रिक, हर दिन ऐसा हो, हर महीने ऐसा हो, और संडे मंडे ट्यूसडे कोई भी दिन हो, हर दिन ये जॉब एग्जीक्यूट हो। और फिर जो भी जॉब है वो हम यहाँ मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ लिखना चाहता हूँ एको This job will execute after two minutes, और ये आउटपुट मैं देखना चाहता हूँ slash dev slash P T S slash zero terminal पर। तो जैसे ये जॉब शेड्यूल हो जाएगी, हर दो मिनट के बाद ये लाइन बार बार प्रिंट होगी हमारे slash dev slash P T S terminal पर। अगर मैं चाहता हूँ हर मिनट कोई जॉब शेड्यूल कर दूँ मैं, हर मिनट वो जॉब रन हो, तो हर मिनट के लिए एस्ट्रिक, हर घंटे के लिए एस्ट्रिक, हर डेट के लिए, हर मंथ के लिए और हर दिन के लिए सारे एस्ट्रिक लगा देंगे। और उसके बाद जो भी हमारी जॉब है वो हम मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ this job will execute every minute, तो मैं यहाँ लिखूँगा एवरी मिनट, और उसके बाद मैं आउटपुट देखना चाहता हूँ टर्मिनल पे, तो इस तरीके से मैं ये जॉब शेड्यूल कर सकता हूँ। और चलिए चेंजेस को सेव कर देते हैं। तो थोड़ी देर के बाद जैसे ही एक मिनट पूरा होगा, पहले हमारे एवरी मिनट वाला जॉब एग्जीक्यूट होगा, जैसे ही दो मिनट पूरे होंगे, जो हमने दो मिनट वाला जॉब शेड्यूल किया हुआ है वो एग्जीक्यूट होगा। तो इस तरीके से हम जॉब्स को शेड्यूल करते रहेंगे और हमें जो डिफरेंट आउटपुट्स हैं वो देखने को मिलेंगे उसी एको कमांड के हिसाब से जो भी हमने मेंशन की थी। और हम जॉब्स की डिटेल्स अगर देखना चाहते हैं तो cron tab hyphen L command हम यहाँ चला सकते हैं। तो देखिए हमारा जो ईच मिनट वाला जॉब था, एवरी मिनट वाला जॉब था, वो एग्जीक्यूट हुआ और हमें आउटपुट देखने को मिला, this job will execute every minute. तो ये आउटपुट हमें देखने को मिला। जब दो मिनट हो जाएंगे तो एवरी टू मिनट वाला जो जॉब हमने शेड्यूल किया था उसका आउटपुट हमें यहाँ स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं हर तीन मिनट के बाद कोई जॉब एग्जीक्यूट हो तो आप डिवाइड बाई थ्री कर सकते हैं एस्ट्रिक को। अगर आप चार मिनट के बाद चाहते हैं तो एस्ट्रिक डिवाइडेड बाई फोर लिख सकते हैं, और आठ मिनट के बाद चाहते हैं एस्ट्रिक डिवाइडेड बाई एट कर सकते हैं। आप चाहते हैं हर दो घंटे में एक बार जॉब एग्जीक्यूट हो तो आप आवर वाले कॉलम में एस्ट्रिक के नीचे टू लिख सकते हैं। अगर आप चार घंटे के मार्जिन से कोई जॉब एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं तो एस्ट्रिक बाई फोर कर सकते हैं। It totally depends on your choice. चलिए और जॉब्स थोड़े एग्जीक्यूट करके दिखाता हूँ आपको। उससे पहले एक बार देखिए एवरी टू मिनट वाला जॉब एग्जीक्यूट हुआ जो मैंने आपको दिखाया था। चलिए मैं आगे चलता हूँ। मैं आपको लॉग्स की एंट्री दिखाना चाह रहा हूँ। तो हम अगर चाहें तो लास्ट की कुछ लाइंस ओपन कर लेते हैं वेयर के अंदर, लॉग के अंदर, Cron वाली फाइल में। तो यही फाइल Crontab के लिए भी काम करती है और AT Command के लिए भी काम करती है। तो देखिए इसमें सारी डिटेल्स हमें देखने को मिल रही हैं, जो भी हमने Crontab में जॉब शेड्यूल किए थे जब वो एग्जीक्यूट हुए तो उनके पूरे लॉग्स यहाँ हमें देखने को मिल रहे हैं। तो इस फाइल की हेल्प से हम AT Command के लॉग्स भी देख सकते हैं और Crontab के लॉग्स भी देख सकते हैं।
और आप चाहें तो नॉर्मल यूज़र अकाउंट से भी जॉब शेड्यूल कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं Vikas Nehra यूज़र से कोई जॉब शेड्यूल करना चाहता हूँ जो एक नॉर्मल यूज़र है, तो उसके अकाउंट में पहले स्विच कर जाऊँगा और उसके बाद मैं यहाँ सेम तरीका है बिल्कुल crontab hyphen E command का यूज़ करूँगा और Crontab में जॉब शेड्यूल कर दूंगा। तो जैसे कि मैं यहाँ एक कैलेंडर प्रिंट करना चाहता हूँ हर मिनट। अब देखिए यहाँ जो हमने जॉब शेड्यूल किया था उसकी वजह से ये आउटपुट हमें देखने को मिला। तो मैं एक बार इसको एग्जिट कर दूं पहले, अदरवाइज़ गलती हो जाएगी। और दोबारा Crontab को ओपन करता हूं और यहाँ मैं जॉब शेड्यूल करता हूँ हर मिनट, हर घंटे, हर दिन। और जॉब क्या है, मैं चाहता हूँ कि कैलेंडर प्रिंट हो जाए कहाँ, slash dev slash P T S slash zero, इस तरीके से। तो मैंने Crontab सेट कर दिया और मैं यहाँ से अगर डिटेल्स देखना चाहता हूँ तो crontab hyphen L command से देख सकता हूँ। अगर मैं किसी दूसरे यूज़र की डिटेल्स देखना चाहता हूँ Crontab की एंट्रीज़ की, तो मैं crontab hyphen L के बाद हाइफन यू लगाऊंगा और यूज़र का नाम लिख सकता हूँ। जैसे कि मैं अपनी खुद की देखना चाहता हूँ तो Vikas Nehra लिख दूंगा। लेकिन इसके लिए अगर आप खुद की देखना चाहते हैं, अगर आप स्पेसिफाई करना चाहते हैं यूज़र का नाम, उसके लिए आपको या तो सूडो प्रिविलेज का होना चाहिए या फिर आपके पास रूट के प्रिविलेजेस होना चाहिए, तभी आप दूसरे यूज़र की देख सकते हैं। आप अपनी तो देख पाएंगे लेकिन वो बिना यू लगाए। तो देखिए लगातार वो जो जॉब्स हैं वो रन हो रहे हैं, तो इसलिए हमें इस तरह का आउटपुट देखने को मिल रहा है। मैं दोबारा दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं crontab hyphen L करता हूँ लिस्ट करने के लिए जॉब्स को, हाइफन यू करता हूँ। जैसे कि मैं रूट का Crontab देखना चाहता हूँ तो मैं हाइफन यू रूट लिखता हूँ, तो बोल रहा है must be, must be privileged to use hyphen U. मतलब हाइफन यू अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए आपके पास सूडो प्रिविलेज या रूट एक्सेस का होना ज़रूरी है। हालांकि रूट यूज़र किसी दूसरे के भी Crontab की एंट्रीज को देख सकता है। तो मैं यहाँ से एक बार आपको दिखा देता हूँ दूसरे टर्मिनल में रूट यूज़र के अकाउंट से। अगर मैं यहाँ से Vikas Nehra यूज़र की Cron टैब्स देखना चाहता हूँ तो मैं crontab hyphen U hyphen crontab hyphen L hyphen U Vikas Nehra अगर लिखता हूँ तो देखिए Vikas Nehra का Crontab यहाँ दिख गया। क्यों? क्योंकि मैं रूट यूज़र के अकाउंट से लॉगिन किया है मैंने यहाँ, और मैं रूट यूज़र का अकाउंट यूज़ कर रहा हूँ Vikas Nehra की डिटेल्स देखने के लिए, और रूट यूज़र के पास सारा एक्सेस होता है। जबकि अगर हम नॉर्मल यूज़र के थ्रू किसी दूसरे का Crontab देखना चाहते हैं तो हम ऐसे डायरेक्टली नहीं देख सकते, हमारे पास उसके लिए सूडो का होना ज़रूरी है, सूडो प्रिविलेज आपके पास होने चाहिए। तो देखिए वो लगातार जॉब्स एग्जीक्यूट हो रहे हैं मिनट और एवरी सेकेंड, सेकेंड मिनट्स वाले। अब अगर आपको Crontab से जॉब्स को हटाना है तो आप कैसे हटाएंगे? कोई भी यूज़र अपना Crontab हटा सकता है, तो आपको उसके लिए simply crontab hyphen R command का यूज़ करना होता है। तो जैसे आप ये कमांड चलाएंगे Crontab से आपका जॉब हट जाएगा। अब अगर आप crontab hyphen L command चलाएंगे तो यहाँ दिखाएगा नो Cronjob या no crontab for Vikas Nehra. वहीं अगर आप किसी दूसरे यूज़र का हटाना चाहें तो आप नहीं हटा सकते जब तक आपके पास रूट या सूडो एक्सेस ना हो। चलिए एक और जॉब मैं यहाँ शेड्यूल करके दिखा देता हूँ आपको।
Each minute, each hour, each day, और यहाँ मैं लिख देता हूँ डेट और मैं जॉब कर देता हूँ शेड्यूल। तो देखिए मैंने Crontab शेड्यूल कर दिया है Vikas Nehra यूज़र के लिए। अब इस जॉब को अगर मुझे किसी रूट यूज़र के अकाउंट से हटाना है तो वो मैं कैसे हटाऊंगा? तो चलिए रूट यूज़र के अकाउंट में चले जाते हैं और एक बार Vikas Nehra का Crontab की डिटेल्स देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ डेट कमांड वाला Crontab सेट है। अब अगर हमें Vikas Nehra जो कि ये नॉर्मल यूज़र है उसका Crontab इरेज करना है तो हम यहाँ करेंगे crontab hyphen R hyphen U और यूज़र का नाम। तो इस कमांड से Vikas Nehra यूज़र का Crontab हमने डिलीट कर दिया। तो यूज़र या तो अपना खुद का Crontab एडिट या डिलीट कर सकता है, या फिर अगर आपको दूसरे यूज़र का करना है उसके लिए आपके पास रूट या सूडो एक्सेस का होना ज़रूरी है। Crontab hyphen R command जो है वो पूरे के पूरे Cron टैब्स को एक ही बारी में हटा देती है। तो एक बार मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ, जो रूट यूज़र का Crontab है हमारे, उसमें हमने कई सारी एंट्रीज़ की हुई हैं। मैं चाहता हूँ ये सारा Crontab, जितनी भी ये जॉब्स यहाँ मेंशनड हैं वो सारी एक बारी में हट जाएँ। तो हम crontab hyphen R command use करेंगे। तो इस तरीके से हमने पूरे के पूरे Crontab की जो भी एंट्रीज थी सारों को इरेज कर दिया एक ही बारी में। तो अब कोई भी जॉब रन नहीं होगी, जो भी Crontab हमने लगाए थे सारे हटा दिए हैं। तो अब कोई भी पॉपअप मैसेज यहाँ हमें देखने को नहीं मिलेगा। ये सिंपल Cron Jobs मैं आपको दिखा रहा हूँ। कुछ Cron Jobs ऐसे होते हैं जो कॉम्प्लेक्स होते हैं, वो मैं आपको कल आने वाले सेशन में बताऊंगा। एक चीज़ और थी, जो Crontab वाली हमारी फाइल है, एक बार अगर उसकी एंट्रीज आप चेक करें, E T C crontab, तो यहाँ आप और भी बहुत सारी चीज़ें स्पेसिफाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि कोई कमांड एग्जीक्यूट हो मशीन के स्टार्ट होने पे, तो आप लिख सकते हैं एट द रेट स्टार्ट. आप चाहते हैं कि रीस्टार्ट होने पे कोई जॉब शेड्यूल हो जाए और वो जैसी मशीन रीस्टार्ट हो तब एग्जीक्यूट हो, तो आप लिख सकते हैं एट द रेट रीस्टार्टेड. तो यहाँ आप वो वाली एंट्रीज भी कर सकते हैं इन सब की जगह। ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप चाहें तो Crontab का मैनुअल ओपन कर सकते हैं, यहाँ से इसका डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हैं और यहाँ जो भी ऑप्शंस हैं वो सारे मैंने आपको बता दिए हैं, ये सारे ऑप्शंस आप यूज़ कर सकते हैं। और अभी मैं आपको और एक और चीज़ बताऊंगा कि कैसे हम किसी यूज़र को Crontab को शेड्यूल करने से रोक सकते हैं Cron डॉट डिनाई की हेल्प से, तो वो भी आपको मैं बताऊंगा। एक मिनट का आप टाइम दीजिएगा मुझे।
जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी मशीन जब रिबूट हो तो कोई पर्टिकुलर जॉब उसके हिसाब से शेड्यूल हो जाए, तो वो आप कैसे करेंगे। जैसे कि मैं चाह रहा हूँ कि मेरी मशीन जब रिबूट हो तो डेट कमांड का जो आउटपुट है वो अपेंड हो जाए डेट डॉट टी एक्स टी नाम की फाइल में, और ये जो फाइल है ये क्रिएट हो जाए टी एम पी डायरेक्टरी के अंदर। तो मैं इस तरीके से मेंशन करूँगा इस जॉब को। वहाँ फिर आपको मंथ्स, आवर्स, डे, टाइम ये सब मेंशन करने की जरूरत नहीं, आप लिख सकते हैं एट द रेट रिबूट। तो एट द रेट रिबूट का मतलब है कि जैसी मशीन रीस्टार्ट होगी या रिबूट होगी, डेट कमांड का आउटपुट टी एम पी के अंदर डेट वाली फाइल में अपेंड हो जाएगा। तो ये जॉब हमने इसके हिसाब से शेड्यूल कर दिया। अब जैसी मशीन रिबूट होगी तो इस फाइल के अंदर ऑटोमेटिकली ये आउटपुट अपेंड हो जाएगा। एक बार हम चेक कर लेते हैं कि डेट नाम की जो फाइल है या है या नहीं। तो डेट नाम से कोई फाइल नहीं है डेट डॉट टी एक्स टी के नाम से, तो ये फाइल यहाँ क्रिएट हो जाएगी अगर ये फाइल नहीं होगी तो। अब मैं पहले मशीन को रिबूट करूं और इस जॉब को आपको दिखाऊं, उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि कैसे हम किसी यूज़र को Crontab को यूज़ करने से रोक सकते हैं। तो उसके लिए हम सिंपली ओपन करेंगे ई टी सी के अंदर Cron डॉट डिनाई वाली फाइल को, और इस फाइल के अंदर उस यूज़र के यूज़र नेम की एंट्री कर देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ Vikas Nehra लिख दिया, तो अब जो Vikas Nehra यूज़र है वो Cron यूज़ नहीं कर पाएगा, वो Crontab के थ्रू जॉब शेड्यूल नहीं कर पाएगा। तो जैसे ही मैं यहाँ crontab hyphen E command चलाऊंगा Vikas Nehra यूज़र के अकाउंट से, तो देखिए बोलेगा Vikas Nehra are not allowed to use this program crontab. और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इस यूज़र को हमने डिनाई लिस्ट में डाल दिया है। इसके थ्रू हम मैनेज कर सकते हैं कि कौन सा यूज़र Crontab को यूज़ कर पाएगा। तो आइए मैं मशीन को एक बार रिबूट कर देता हूं और मैं आपको दिखा देता हूं कि जैसे ही हमारी मशीन दोबारा रीस्टार्ट होगी तो टीएमपी के अंदर डेट डॉट टी एक्स टी के नाम से एक फाइल बन जाएगी जिसमें कि डेट कमांड का आउटपुट हमें देखने को मिलेगा। तो हमारी मशीन रिबूट होने लग रही है। कुछ देर के बाद जैसी मशीन पावर ऑन होगी तो ये फाइल वहाँ क्रिएट हो जाएगी। और ऐसा क्यों होगा? क्योंकि हमने Crontab के अंदर at the rate reboot mention करके ये वाली जॉब शेड्यूल कर दी थी। तो आइए अब हम चलते हैं टीएमपी डायरेक्टरी के अंदर। मशीन हमारी रिस्टार्ट होकर वापस आ चुकी है और हम एक बार पहले लिस्ट करते हैं कि क्या डेट डॉट टी एक्स टी के नाम से यहाँ फाइल आ चुकी है। जी हाँ बिल्कुल। और हमारी जो डेट डॉट टी एक्स टी वाली फाइल है उसके अंदर क्या है? उसके अंदर सिंपली डेट कमांड का आउटपुट है। ये वही जॉब है जो हमने मेंशन किया था हमारी Crontab की एंट्री के अंदर। तो इस तरीके से हम Crontab को मैनेज कर सकते हैं। और Crontab के लॉग्स आपको मालूम ही है, उनकी जो लोकेशन होती है वो होती है वेयर के अंदर, लॉग के अंदर Cron.
फाइल। ये फाइल जो होती है ये Crontab और AT Command दोनों के लॉग्स की एंट्रीज़ को अपने अंदर रखती है, तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं Anacron की। तो Anacron क्या है और उसको हम क्यों यूज़ करते हैं? तो हम अगर Anacron यूज़ करना चाहते हैं उससे पहले बेटर है कि हम एक बार इसका मैनुअल पढ़ लें। तो आप मैन Anacron कमांड अगर चलाएंगे तो आपको इसकी डिटेल्स यहाँ देखने को मिल जाएंगी। Anacron क्या है? ये एक ऐसी कमांड है विच रन्स पीरियोडिकली। और कब इसको यूज़ करते हैं? Anacron is use to execute commands periodically with a frequency specified in days unlike cron. मतलब ये हम यूज़ करते हैं अगर डेज के हिसाब से हमें फ्रीक्वेंसी को स्पेसिफाई करना हो किसी जॉब की। It does not assume that machine is running continuously, और हम इसको वहाँ यूज़ करते हैं जहाँ मशीन लगातार रन ना हो रही हो। Hence it can be used on machines that are running that are not running twenty four hours a day to control regular jobs as daily, weekly and monthly. मतलब अगर आपकी मशीन लगातार रन नहीं हो रही है तो फिर आप वहाँ Crontab का यूज़ नहीं करेंगे, आप Anacron का यूज़ करेंगे। और ETC के अंदर Anacrontab नाम की इसकी फाइल होती है जिसको हम यूज़ करते हैं जॉब्स को शेड्यूल करने के लिए। आप चाहें तो इसकी डिटेल्स को देखना चाहते हैं तो आप कैट कमांड के थ्रू इसकी डिटेल्स देख सकते हैं। और यहाँ जो एंट्रीज़ हैं वो आप इस तरीके से करेंगे जैसे यहाँ एग्जाम्पल में आपको शो कर रखा है। जो पहली एंट्री है वो पीरियड को डिफाइन करती है डेज में, जो सेकंड एंट्री है वो डिले डिफाइन करती है मिनट्स में, जो थर्ड एंट्री है वो जॉब आइडेंटिफायर के लिए होती है, मतलब वीकली, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ डेली Cron या वीकली Cron के नाम से आपको देखने को मिल रहा है। और लास्ट में जो लास्ट एंट्री है वो होती है आपकी कमांड, मतलब जो भी जॉब है आपका वो क्या है, जो जॉब आप यहाँ शेड्यूल करना चाह रहे हैं। तो इस हिसाब से आप जॉब शेड्यूल कर सकते हैं Anacron के थ्रू। एक छोटा सा जॉब मैं आपको शेड्यूल करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। आप सिंपली या तो एको कमांड का यूज़ कर लें या आप vi एडिटर के थ्रू इस फाइल को ओपन कर लें और उसमें आप फिर अपने हिसाब से एंट्रीज कर दें। तो चलिए ETC के अंदर Anacron नाम की हम एक फ़ाइल यहाँ बना लेंगे और सॉरी एक फ़ाइल जो पहले से है उसको एडिट कर लेंगे और उसमें हम जो भी जॉब है वो डिफाइन कर देंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखा दूं कि ये जो Anacron कमांड है या जो Anacrontab फाइल है ये एक्चुअली कहाँ अपनी फाइल्स क्रिएट करती है, कहाँ इसकी फाइल्स हमें देखने को मिलती हैं जो भी जॉब के लिए हम यूज़ करते हैं। तो अगर आप उन फाइल्स को देखना चाहते हैं तो आप वेयर के अंदर स्पूल के अंदर जाएंगे और वहाँ Anacron नाम की डायरेक्टरी है उसके अंदर जाएंगे तो वहाँ आपको कुछ फाइल्स देखने को मिलेंगी जो Anacron के लिए होती हैं। तो आपको जाना है वेयर के अंदर स्पूल के अंदर Anacron के अंदर, और आप चाहें तो इसके कंटेंट्स को लिस्ट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ डेली, मंथली और वीकली वाली फाइल्स देखने को मिलेंगी। तो एक बार हम ये डेली Cron वाली फाइल को देख लेते हैं। तो ये इस तरीके से यहाँ एक नंबर हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ अगर आपने एक और जॉब कोई शेड्यूल किया Anacron के थ्रू तो यहाँ आपको एक और फाइल यहाँ इस लोकेशन में देखने को मिल जाएगी। तो चलिए एक जॉब हम शेड्यूल करने वाले हैं Anacron के थ्रू। तो चलिए हम वी आई एडिटर का यूज़ कर लेते हैं। E T C Anacron tab, file को ओपन कर लिया। लास्ट लाइन में आ जाते हैं, बिल्कुल इंसर्ट मोड में चले जाते हैं और यहाँ जो भी हमारी जॉब है वो हम डिफाइन कर देते हैं। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ डेली, या तो आप यहाँ डे मेंशन कर सकते हैं, मैं यहाँ लिख रहा हूँ डेली क्योंकि मैं चाहता हूँ कि डेली ये जॉब एग्जीक्यूट हो। डिले कितना देना है, मैं 10 मिनट का डिले देना चाहता हूँ तो मैं लिखता हूँ 10। उसके बाद इसको किस आइडेंटिफायर से आइडेंटिफाई करना है, मतलब इसको नाम क्या देना है, मैं यहाँ इसको नाम दे रहा हूँ एग्जाम्पल डॉट डेली। कौन सी शेल हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं वो मैं यहाँ लिख रहा हूँ बिन बैश। और उसके बाद जो भी आपकी जॉब है वो आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ जो हमारी स्क्रिप्ट फाइल है टीएमपी डायरेक्टरी के अंदर उसका पाथ मेंशन कर देता हूँ, जिसका नाम है slash T M P slash script dot S H. तो इस तरीके से मैंने यहाँ जॉब डिफाइन कर दिया और चेंजेस को सेव कर दिया। मैं एक बार इसकी एंट्री आपको लास्ट लाइन की दिखाना चाहूँगा क्योंकि हो सकता है आपको पूरी तरीके से यहाँ दिखी ना हो। तो ये एंट्री मैंने इस फाइल के अंदर कर दी है। डेली ये जॉब रन होगा, 10 मिनट के डिले से होगा, ये इसका जॉब आइडेंटिफायर है, बैश शेल यूज़ होगी और ये स्क्रिप्ट हमारी एग्जीक्यूट होगी डेली। तो ये जॉब मैंने यहाँ डिफाइन कर दिया। अब अगर हमें इस जॉब को इमीडिएटली एग्जीक्यूट करना है तो हम Anacron कमांड का यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि क्या हमारी एंट्रीज करेक्ट हैं या नहीं। तो anacron hyphen T hyphen capital T command हम यहाँ चलाएंगे। इस कमांड को कोई भी एरर हमें यहाँ नहीं देनी चाहिए। अगर एरर हमें देखने को मिलती है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ एंट्री में हमने मिस्टेक की है। उसके बाद अगर हमें इस कमांड को एग्जीक्यूट करना है तो हम Anacron हाइफन डी कमांड का यूज़ करेंगे। उससे क्या होगा कि Anacron इमीडिएटली एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से जितनी भी Anacron की एंट्रीज हैं इस फाइल के अंदर, जो भी जॉब्स की एंट्री हैं Anacron फाइल के अंदर, वो हमारी सारी एग्जीक्यूट हो जाएंगी। अगर आपको इसको फोर्सफुली एग्जीक्यूट करना है तो आप इसी कमांड में हाइफन एफ भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से ये फोर्सफुली फिर एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाएगी। तो देखिए अब यहाँ एग्जाम्पल डेली वाली जॉब है हमारी, वो एग्जीक्यूट होगी। और अब अगर हम जो हमारी Anacron की फाइल्स हैं उनकी एंट्रीज चेक करेंगे तो हमें यहाँ एग्जाम्पल डॉट डेली वाली फाइल भी देखने को मिलेगी जो पहले नहीं थी। अब ये फाइल एंट्री है क्योंकि यहाँ इसमें कुछ है नहीं आउटपुट में। हमने सिंपली एक स्क्रिप्ट को रन किया था, वो भी बैकग्राउंड में, हमने कहीं उसको फोरग्राउंड में रन नहीं किया था, कोई टर्मिनल का नाम हमने नहीं लिखा था, तो वो सिंपली बैकग्राउंड में एग्जीक्यूट हुई है। तो इस तरीके से हम Anacron के थ्रू भी जॉब को शेड्यूल कर सकते हैं। Anacron के थ्रू हम जॉब उन्हीं मशीन में शेड्यूल करते हैं जो लगातार twenty four cross seven run ना हो रही हों, जो सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर टाइम पे हम यूज़ करते हैं और फिर बंद कर देते हैं। तो दोस्तों यही सब कुछ आज के सेशन में मैंने कवर करने की कोशिश की थी। मैंने सारे टॉपिक्स आज के सेशन में कवर कर लिए हैं, AT Command के भी, Cron के भी और Anacron के भी। अब आने वाले सेशन में कुछ कॉम्प्लेक्स Cron Jobs मैं आपके लिए लेकर आऊँगा, जैसे कि Second and fourth day of March में अगर हमें कोई जॉब शेड्यूल करना है वो हम कैसे करेंगे, या फिर three days of a month इस तरह का जॉब अगर हमें शेड्यूल करना है तो वो हम कैसे शेड्यूल करेंगे। तो इस तरह के कुछ कॉम्प्लेक्स जॉब्स मैं आपके लिए नेक्स्ट सेशन में लेकर आऊँगा और मुझे उम्मीद है आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा, बहुत कुछ आपको सीखने को मिला होगा। तो अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। ये ट्रेनिंग नौ से दस के बीच में रेगुलर बेसिस पर नहीं आजकल हम लेकर आ रहे हैं, ऑल्टरनेट डेज पर आपके लिए लेकर आते हैं, मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को। और अगर आपको हमारे पुराने वीडियोस को एक्सेस करना है तो आप चाहें तो ज्वाइन बटन पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ जो पिंड यूआरएल दिख रहा होगा उस पर भी आप अगर क्लिक करेंगे तो आप वहाँ से मेंबरशिप बेसिक लेवल की ज्वाइन कर पाएंगे। तो अगर आपको अभी भी Crontab या AT Command से रिलेटेड कोई भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मैं मेन स्क्रीन पर वापस आ जाता हूँ और आपके कमेंट्स लेने की कोशिश करता हूँ। बहुत सारे कमेंट्स यहाँ आए होंगे, हालांकि बहुत ज़्यादा यूज़र्स आज हमारे साथ नहीं हैं, सिर्फ तीस ही लोग हमारे साथ अभी तक यहाँ लाइव फीड पर हैं। <clears throat> Shubham Sharma ji ने हमारी बेसिक लेवल की मेंबरशिप ज्वाइन की है, बहुत बहुत धन्यवाद। सभी लोगों को गुड इवनिंग। जो मेन कमेंट्स हैं वो मैं लेने की कोशिश करता हूँ। चंद्र शर्मा जी कह रहे हैं इंटरव्यू के क्वेश्चंस भी हैं, इंटरव्यू के क्वेश्चंस हैं ये वाला वीडियो। आ, मुझे समझ में नहीं आया कि आपने क्या कहने की कोशिश की है। अंकिता दास जी, सर मैं टो, टू सेशन ज्वाइन नहीं कर पाया because मैं बिज़ी था ऑफिस में। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Rashid Salim ji hi, Harish Palekar good evening. और हरीश भाई को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, उनकी एक बहुत ही अच्छी जॉब लगी है। एज अ फ्रेशर उनका बहुत अच्छा पैकेज है, फ्रेशर होने के बावजूद भी काफ़ी अच्छा पैकेज उनको मिला है और जो क्रेडिट है वो उनकी मेहनत को जाता है। पिछले एक डेढ़ साल से वो लगातार लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं और आज उनके पास तीन चार इंटरव्यू कॉल्स थी, मतलब पिछले कुछ दिनों में चार इंटरव्यू कॉल उनको आई थी, दो में उनका इंटरव्यू क्लियर हुआ था और फाइनली एक में वो सेलेक्ट हो गए हैं। पता नहीं दूसरे का मुझे कि दूसरे में भी उनका सिलेक्शन हुआ है या नहीं, एक के बारे में मुझे कंफर्म पता है। तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत मुबारकबाद। I wish all the very best for his future. Lavkush ने बेसिक लेवल की मेंबरशिप ज्वाइन की है, thank you so much. Prasad Thete ji good evening. Nazima Rahman kitchen good evening. As a fresher questions and answer provide करवा दीजिए। दीपक भाई आप हमारे टेलीग्राम चैनल में चले जाइए, वहाँ मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस डाल रखे हैं, तो आप अगर एक बार सर्च करेंगे तो आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे, आंसर्स भी मिल जाएंगे। Gaurav Rajput ji good evening. Rahul Pardesi okay. Anil कह रहे हैं good evening sir, good evening ji. Amit Pandey everybody like this session. हाँ जी दोस्तों, आप चाहें तो सेशन को लाइक कर सकते हैं।
सैयद इरफान, किसी यूज़र के Crontab में कैसे एक्सेस दें? Crontab का तो एक्सेस बाय डिफ़ॉल्ट सबको होता ही है, अगर आपने डिनाई नहीं किया हुआ है तो। Rohit Bhardwaj ji good evening. Chandra Sharma कह रहे हैं भाई लोगों लाइक करो। Harish Palekar thank you so much for helping me. No problem, it's my duty. Amit Kumar Tripathi कह रहे हैं what is the meaning of delay in ten minute. देखिए इसमें जो भी आपने टाइम मेंशन किया उसके बाद दस मिनट का और डिले लेगा वो Anacron रन होने के लिए, तो डिले का ये मतलब है। हरीश पालेकर कह रहे हैं thank you so much, thank you ji, you are welcome. Joginder Singh कह रहे हैं how to send email when cron is executed. देखिए उसके लिए आपको फिर मेल सर्वर का कॉन्फ़िगर कॉन्फ़िगरेशन आना चाहिए और वो मैं आपको सिखाऊंगा जब मैं आपको सारे सर्वर्स की तरफ लेके जाऊंगा। तो आप जुड़े रहिए इस ट्रेनिंग प्रोग्राम से, मैं आपको दोबारा सारी चीज़ें बताऊंगा और मैं जब एक बार मेल सर्वर आपको कॉन्फ़िगर करके दिखाऊंगा फिर मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम मेल सेंड कर सकते हैं किसी भी यूज़र से किसी दूसरे यूज़र को। How much is enough for getting a job as a fresher? कम से कम आपको RHCSA की नॉलेज होनी चाहिए एक जॉब के लिए एज अ फ्रेशर, तो RHCSA तो आपका कवर होना ही चाहिए। मतलब लगभग एक सौ बीस तीस सेशन जो हमारे इस ट्रेनिंग के हैं वो आपके सारे कवर्ड होने चाहिए। तो दोस्तों मैंने आप सभी के कमेंट्स ले लिए हैं और अब मैं मंडे को आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त सेशन लेकर आऊँगा Crontab से रिलेटेड, बहुत ही कॉम्प्लेक्स जॉब्स के साथ, ऐसे जॉब्स जो जनरली हम शेड्यूल ईजिली नहीं कर पाते, तो उनको हम कैसे Crontab की हेल्प से शेड्यूल करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन वो रहेगा, लेकिन हम सेशन तभी कंडक्ट करेंगे जब मिनिमम 80 लोग तैयार होंगे हमारे लाइव सेशन को ज्वाइन करने के लिए। मैं अभी भी देख रहा हूँ 20 या 25 लोग ही हमारे साथ इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में जुड़े हुए हैं, अभी करंटली 20 या 25 लोग ही हमें देख रहे हैं। तो इतने व्यूज़ अगर हमें आते हैं तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है कि हम इस ट्रेनिंग को कंटिन्यू करें, फिर हमें इसको पोस्टपोन या डिले करना होगा। तो आप लोग वो सपोर्ट नहीं दे रहे जिसकी मुझे ज़रूरत है। मुझे कोई इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं है चैनल से, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं जल्दी से जल्दी ये कोर्स यहाँ कंप्लीट कर दूँ। तो आप अगर यहाँ अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं तो मैं रेगुलर बेसिस पे सेशंस भी कंडक्ट करने को तैयार हूँ। अगर आप हंड्रेड प्लस व्यूवर्स हो जाते हैं तो मैं सारे sessions free of cost provide करने के लिए तैयार हूँ। ओपन कर दूंगा मैं पुराने मेंबर्स ओनली वीडियोज़ को भी। तो it totally depends on you. अगर आप इसको शेयर करेंगे बाकी फ्रेंड्स के साथ, अपने और लोगों के साथ, तो हो सकता है कि कुछ ज़्यादा लोग हमें यहाँ लाइव फीड में देखने को मिलें। तो मेरी एक बार फिर से आपसे यही गुजारिश है कि आप सेशंस को लाइक करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखें और वीडियोस को बाकी दूसरे लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें, स्पेशली उन लोगों के साथ जो Linux सीखना चाहते हैं या Linux में जिनको चैलेंजेस फेस करने फेस कर रहे हैं या फिर जिनको सर्टिफिकेशन करना है या फिर जॉब की जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उन लोगों के साथ आप ज़रूर शेयर किया करें हमारे वीडियोज़ को, क्योंकि यहाँ बहुत ही कम व्यूवर्स हैं लाइव फीड में और मैं नहीं चाहता कि ये ट्रेनिंग और ज़्यादा एक्सटेंड हो, ज़्यादा टाइम तक डिले हो। तो इतनी मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से और मुझे उम्मीद है आप लोग ज़रूर कोऑपरेट करेंगे। आ, बाकी एक बार और मैं आपके कमेंट्स ले लेता हूँ।
Laksh Patakshi, hello sir, you are awesome, thank you ji, thank you so much. तो दोस्तों आज के सेशन में इतना ही रखते हैं। Crontab में अगर अब भी कोई आपको चैलेंज है, आप मुझे टेलीग्राम या व्हाट्सएप हमारे ग्रुप में पिंग कर सकते हैं, मेंबर्स वाले में मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। और बाकी सारी चीज़ें मैं बता चुका हूँ, जितने भी ऑप्शंस हम Crontab में यूज़ करते हैं, हम वहाँ चाहें तो संडे मंडे डिफाइन कर सकते हैं, हम चाहें तो नंबर्स डिफाइन कर सकते हैं। हाँ, एक चीज़ और होती है, अगर सपोज कीजिए आपको कोई इस तरह का जॉब शेड्यूल करना है जो कई सारे दिनों में या कई सारे महीनों में लगातार होने वाला हो, तो वो एक बार और मैं आपको दिखा देता हूँ फटाफट। जैसे कि हमें एक ऐसा जॉब शेड्यूल करना है जो एक से लेके दस तारीख के बीच में लगातार एग्जीक्यूट हो, तो वो हम कैसे करेंगे? तो आपको मालूम है कि जो डे ऑफ मंथ वाली एंट्री है वो थर्ड एंट्री होती है। तो इस थर्ड एंट्री में हमें क्या लिखना होगा एक ऐसे जॉब के लिए जो एक से लेकर दस तारीख हर महीने की एग्जीक्यूट हो, तो वो हम करेंगे। तो उसके लिए पहले हम डेट और टाइम यहाँ स्पेसिफाई करेंगे। सपोज कीजिए हम चाहते हैं कि नौ बजकर पचास मिनट पर वो जॉब एग्जीक्यूट हो, और कब एग्जीक्यूट हो? हर महीने की एक से दस तारीख के बीच। तो आप एक से दस के लिए लिखेंगे वन हाइफन टेन, और उसके बाद किसी भी महीने में हो और किसी भी दिन हो, मतलब दिन पे डिपेंड ना करे, हर दिन हो जाए, एक से दस तारीख अगर मैच कर रही है तो, और हर महीने। और उसके बाद जो भी जॉब है वो हम यहाँ मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ लिख देते हैं echo Nehra classes are awesome, और ये एंट्री चली जाए टीएमपी के अंदर Nehra dot T X T वाली फाइल में, और ये अपेंड होती रहे, तो इसलिए डबल ग्रेटर देन साइन यहाँ लगा देते हैं। तो ये जो जॉब है ये हर महीने की एक से दस तारीख के बीच एग्जीक्यूट हुआ करेगा, मतलब हर महीने दस एंट्रीज इस फाइल में जाएंगी। तो इस तरीके से भी हम जॉब शेड्यूल कर सकते हैं। या फिर हम अगर संडे मंडे लिखना चाहते हैं, आप चाहते हैं हर संडे को एग्जीक्यूट हो, तो यहाँ आप नंबर डिफाइन कर सकते हैं संडे के लिए, यहाँ सेवन या <clears throat> ज़ीरो मेंशन कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ संडे मंडे भी लिख सकते हैं। तो यही सब था जो Crontab में मुझे आपको बताना था, और I hope मैंने सारी चीज़ें कवर कर दी हैं, कुछ भी ऐसा नहीं है जो मैंने छोड़ दिया है। कुछ क्वेश्चंस और आए हैं वो मैं ले लेता हूँ, फिर हम आज के सेशन को बंद कर देंगे। नुमान माविया कह रहे हैं मैंने बीस लोगों को चैनल शेयर किया, thank you भाई नुमान जी।
अमित कुमार त्रिपाठी कह रहे हैं you are really awesome, thank you, thank you so much. Numan Maviya कह रहे हैं फिफ्टीन के ने सब्सक्राइब किया फ्रॉम पाक लाहौर, पंद्रह तक ने। अच्छा जी, बहुत बहुत धन्यवाद नुमान भाई। Within last ten days at least fifteen से ज़्यादा लोगों ने सब्सक्राइब किया है, आपका कंटेंट बहुत यूनिक है। बहुत बहुत धन्यवाद जी नुमान भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। uh, सैयद इरफान जी कह रहे हैं कॉन्ग्रेचुलेशन हरीश भाई। हाँ जी, हरीश जी को बहुत बहुत मुबारकबाद एक बार फिर से। और आज का सेशन हम यहीं बंद करते हैं। अब मैं आपको मिलूंगा मंडे को, अगर अस्सी से ज़्यादा लोग उस सेशन के लिए तैयार होते हैं और मैं कॉम्प्लेक्स जॉब जो हम Crontab की हेल्प से शेड्यूल करते हैं उसका सेशन मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। तो मिलते हैं मंडे को सही नौ बजे नए सेशन में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, good night, bye bye.